नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक ऐसा खुलासा करने जा रहा हूं, ऐसी सच्चाई बताने जा रहा हूं जिसको सुनने के बाद आप ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि कहीं मेरे बच्चों की एजुकेशन के नाम पर मेरे बैंक अकाउंट में सेंध तो नहीं लगाई जा रही है। आज माँ बाप बच्चे के उज्जवल भविष्य के लिए सब कुछ बलिदान करके, बहुत अधिक फीस जमा करके भी अपने बच्चों को उच्च शिक्षा दिलाना चाहते हैं। इसी बात की मजबूरी का फायदा उठाते हुए स्कूल और स्कूल माफिया आपके बैंक अकाउंट पर सेंध लगा रहे हैं। स्कूल माफिया और राजनेता इस बात को अच्छे से समझ गए हैं कि इससे बढ़िया बिजनेस का कोई रेकरिंग रेवेन्यू मॉडल नहीं है। एक बार बच्चा हमारे स्कूल में आ जाए तो सालों साल तक वो लगातार हमें रेवेन्यू देता रहेगा। मैंने किसी एक private school को टारगेट ना करते हुए बल्कि बहुत सारे प्राइवेट स्कूलों के Fee Structure का जब अध्ययन किया तो पता चला कि किस किस तरह से वो अलग-अलग फीस वसूली के नाम पर आपके बैंक अकाउंट में सेंध लगाते हैं और आपसे पैसा वसूली करते हैं। आइए मैं इस बात को एक उदाहरण के रूप में समझाता हूं। एक बच्चा जब एग्जाम पास करके नेक्स्ट क्लास में जाता है तो नेक्स्ट क्लास में जाने के बाद भी उससे दोबारा से एडमिशन फीस ली जाती है। और जब बहुत सारे पेरेंट्स का यहाँ पर ऑब्जेक्शन हुआ कि हम अपने बच्चे का दोबारा एडमिशन नहीं करा रहे हैं, तो इस फीस को एनुअल फी का नाम देकर बदल दिया गया। बहुत सारे private schools के Fee Structure को जब स्टडी किया तो पता चला अलग-अलग स्कूल अलग-अलग तरीके से फी वसूल करते हैं, जैसे annual charges, maintenance charges, building charges, extra curriculum activity, picnic charges और इसके अलावा पार्किंग शुल्क। पार्किंग चार्जेस जो होते हैं ना, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक नियम है कि कोई भी बच्चा 18 वर्ष की उम्र से पहले वाहन नहीं चला सकता, लेकिन स्कूल इसके अलावा फिर भी कई बार स्टूडेंट से पार्किंग शुल्क भी वसूल करता है, जो एक तरह से अवैध है। इसके अलावा educational picnic trip charges, school वाले अपने बच्चों को कई बार एजुकेशनल पिकनिक ट्रिप पर ले जाते हैं जिसके लिए वो एक्स्ट्रा चार्ज करते हैं। इसके अलावा ट्यूशन फी और साथ-साथ लाइब्रेरी चार्जेस, और लाइब्रेरी चार्जेस में स्टूडेंट जो लाइब्रेरी चार्ज पे करता है वो केवल स्कूल आवर्स में ही लाइब्रेरी का इस्तेमाल कर सकता है। इसके अलावा और कई तरीके ऐसे बना रखे हैं जिनसे पेरेंट्स से पैसा वसूला जाता है। जब एक स्टूडेंट अपग्रेड होकर अगली क्लास में जाता है तो पिछले साल की बची हुई नोटबुक वो भी बदल जाती है। क्यों? क्योंकि नई नोटबुक का पैटर्न आ जाता है, जिसको पहचानने के लिए टीचर्स ने डिज़ाइन किया हुआ है, स्कूल ने डिज़ाइन किया हुआ है नए तरह का लाइन पैटर्न, नया कलर कॉम्बिनेशन, और पिछली नोटबुक्स को आउटडेट कर दिया जाता है और आपको नई नोटबुक्स खरीदनी पड़ती हैं। और ये जो नोटबुक्स हैं वो एक पब्लिशर से या प्रिंटिंग प्रेस से इस आधार पर बनवाते हैं कि इस तरह के पैटर्न और डिज़ाइन की नोटबुक्स मार्केट में अवेलेबल नहीं होगी, ताकि स्कूल उसको ऊंचे दामों पर स्टूडेंट्स को बेच सके। जबकि कंपैरेटिवली अमेरिका जैसा देश है ना, जो बहुत विकसित है, विकसित होने के बावजूद भी वहां पर जब एक स्टूडेंट अपग्रेड होकर दूसरी क्लास में जाता है तो उसकी बुक्स पिछले स्टूडेंट्स के काम आ जाती हैं। एक तरह से बुक कभी भी वेस्ट नहीं होती और नोटबुक वो भी यूज हो जाती है। एक तरफ तो हमारे देश की सरकार green India, clean India, digital India पर फोकस कर रही है, वहीं दूसरी ओर बहुत सारे लोग large number of notebook produce करने के लिए बहुत सारे पेड़ों को काट रहे हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि जितनी ज़्यादा नोटबुक सेल होंगी उतना ज़्यादा प्रॉफिट रेवेन्यू मॉडल बढ़ता जाएगा। private schools का माहौल तो ऐसा हो गया है कि स्कूल में सब कुछ बहुत अच्छा मिल रहा है, अच्छी यूनिफॉर्म, अच्छा एनवायरनमेंट, अच्छी एयर कंडीशनिंग, अच्छी प्लेइंग फैसिलिटीज अगर नहीं मिल रही है तो अच्छी एजुकेशन, उसके लिए हमें बाहर ट्यूशन लगानी पड़ती है या अपने स्कूल टीचर से ही होम ट्यूशन या ग्रुप क्लासेस लेनी पड़ती हैं। मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी यानी ह्यूमन रिसोर्स एंड डेवलपमेंट के अनुसार वर्ष 2016-17 में 28 करोड़ 50 लाख स्टूडेंट्स में से 14 लाख 60 हजार स्टूडेंट्स इन निजी स्कूल्स में पढ़ रहे हैं। आज भारत में कुल पढ़ने वाले बच्चों में से चौवन प्रतिशत बच्चे central government and state governments के स्कूल्स में पढ़ रहे हैं और 21% बच्चे लोकल बॉडीज के पास पढ़ रहे हैं, जबकि 25% बच्चे private schools में पढ़ रहे हैं। सरकार इन निजी स्कूलों को बहुत कम कीमत पर जगह उपलब्ध कराती है। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ों में सब्सिडीज भी देती है ताकि ये लोग ईडब्ल्यूएस के स्टूडेंट्स को मुफ्त शिक्षा प्रदान कर सकें। लेकिन एक ईडब्ल्यूएस का स्टूडेंट सही तरीके से उसका बेनिफिट नहीं ले पाता। अगर कोई ईडब्ल्यूएस का स्टूडेंट यानी इकोनॉमिक वीकर सेक्शन का स्टूडेंट गलती से इसमें एडमिशन ले भी लेता है तो स्कूल के बाकी खर्चों के बोझ तले उसके माँ बाप दब जाते हैं। ऐसे में गोरख धंधे के माध्यम से ईडब्ल्यूएस में भी अमीर लोगों के बच्चे ही पढ़ते हैं। सरकार हमारे देश के स्टूडेंट्स के शैक्षिक विकास के लिए बहुत अधिक बेनिफिट इन private schools को देती है ताकि टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट बहुत अधिक हो सके। आज नीदरलैंड, जापान, फ्रांस, अमेरिका के स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा डेवलप हैं, वहाँ पर टेक्नोलॉजी का बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हो रहा है, जबकि भारत एजुकेशन सिस्टम में बहुत पिछड़ा हुआ है और यहाँ के स्टूडेंट्स का नाम तो कहीं लिस्ट में भी नहीं आता। मैं सभी private schools के ओनर, एडमिनिस्ट्रेटिव या टीम या society के लोगों को एक बात कहना चाहता हूं कि अपने Fees Structure में थोड़ा सुधार करें ताकि हर एक व्यक्ति आसानी से उसको अफोर्ड कर सके और शिक्षा का प्रचार और प्रसार बहुत तेजी से हो सके। दोस्तों, शिक्षा का जितना प्रसार और प्रसार होगा, टेक्नोलॉजी में हमारा देश उतना आगे होगा और जितना देश टेक्नोलॉजी में आगे होगा उतना आर्थिक विकास होगा। इसीलिए ज़रूरत है इंडियन एजुकेशन सिस्टम को रिफॉर्म करने की, Fees Structure को दोबारा से डिजाइन करने की और ईडब्ल्यूएस स्कीम का बेनिफिट सही तरीके से ईडब्ल्यूएस के लोगों तक पहुंचाने की। फ्रेंड्स, मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को हर उस स्टूडेंट के साथ शेयर करें जो कहीं ना कहीं निजी स्कूल में पढ़ रहा है या निजी स्कूल के इस गोरख धंधे में कहीं ना कहीं फंसा हुआ है। इसीलिए इस वीडियो को पेरेंट्स के साथ साथ टीचर्स के साथ भी जरूर शेयर करें। और इसके अलावा यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है या कोई भी सुझाव है तो उसको आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।